नमस्कार दोस्तों आप लोग देख रहे हैं ड्रीम होम और मैं हूँ सतीश पांडे दोस्तों आज मैं आप लोगों के लिए 20-22-40 फिट का इस्ट फेस होम प्लान लेकर आया हूँ और यह उम्मीद करता हूँ कि यह प्लान आप लोग जरूर पसंद करेंगे इस प्लान के लिए मुझे यूट्यूब पर ही कमेंट मिला है तो उसी कमेंट के आधार पर यह प्लान मैं तयार कर रहा हूँ और उम्मीद करता हूँ कि जिन्होंने कमेंट किया है और आप लोगों को भी यह प्लान जरूर पसंद आएगा तो दोस्तों, सबसे पहले आप लोग इस वीडियो को लाइक करते हैं क्योंकि एक लाइक तो बनता ही है, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए इतने अच्छे-च्छे पलान लेके आता रहता हूं जो लोग चैनल पे नए हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकान को भी जरूर दबाएं जिससे की आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिलता रहे दोस्तों इस प्लान को देखने के लिए सबसे पहले जरूरी यह है कि आप पूरे वीडियो को ध्यान से देखें एक बार समझ में नहीं आता है तो दो तीन बार देखें जिससे की आप लोगों को पता चल जाए कि इसमें जो कुछ लियाउट किया गया है वा क्यों और कैसे किया गया है जैसे कि आप देख सकते हैं कि जो स्टेर केस है किचन है और टौलेट है इन सब का जो लियाउट है वा ऐसा क्यों किया गया है इसके लिए जरूर यह है कि आप प्लान को बिना इसकिफ के हुए आराम से देखें तो चलिए दोस्तों इस प्लान को अब ब्रीफ से देख लेते हैं जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यह फ्रंट साइड है और यहां पर रैंप लगा है यहां पर देखिए में गेट लग जाएगा और यहां से इंट्री करेंगे तो पोर्च में आ जाएंगे यह देखिए जो पोर्च का साइज है वह है 9 फिट 3 इंच वाई 13 फिट का तो इसमें बड़े आराम से कार खड़ी हो जाएगी और यहां पर देखिए लेफ्ट साइड में स्टेर केस बनाया गया है पूर्वी मुख का प्लाट होता है उसमें जो इंट्रेंस है वह नार्थीस्ट कॉर्णर से इंट्रेंस बहुत अच्छा माना गया है इसलिए यहां पर नार्थीस्ट से ही इंट्रेंस दिया गया है और जो नार्थीस्ट का कॉर्णर होता है वह पूर्च के लिए भी उत्तम माना गया है वास्तु के अमसार यह देखिए जो सीड़ी का लोकेशन है वह है साउथ हिस्ट तो साउथ हिस्ट में जो सीड़ी है वास्तु के हिसाब से एकदम उत्तम माना जाता है इसलिए साउथ हिस्ट में ही सिंडी को बनाया गया है और आगे देखते हैं यह किचन है किचन को भी साउथ हिस्ट में बनाया गया है यह भी ऐस पर वास्तु ही है और यह देखिए किचन में स्लैब बनाया गया है और यहां पर देखिए गैस्चुले का लियाउट किया गया ह दोस्तों जो आप लोग गश्चूला देख रहे हैं यह भी इस पर वास्तु के हिसाब से यहां पर लियाउट किया गया है वास्तु सास्तु में ऐसा कहा जाता है कि जब हम भोजन बनाते हैं तो अपना फेस पूर वे की तरफ होना चाहिए इसलिए वास्तु को ध्यान में को अपने शुदा के अनुसार कर सकते हैं और हाल में देखिए सोफे का अरेंजमेंट किया गया है चूंकि यह प्लाट जो है 800 स्क्वार फिट का ही है और साइट से कुछ जगह नहीं छोड़ा गया है और इसमें पोर्च भी दिया गया है इसलिए यहां पर एक ही मल्टि पर हॉल भनाय गया देखिए और इसमें देखिए डबलुसी का लेडा रूट किया गया है वास्टो साइर मेंसे जो होता है वह होना चाहिए कि WC का face south side की तरफ हो तो आप लोग देख सकते हैं यह इसका face है और यह south side के तरफ है तो i4 वास्टू यह एकदम सही है आगे बढ़ते हैं यह देखते हैं bedroom है और जो master bedroom के लिए उत्तम अस्थान होता है यह होता है कि दच्छिर पस्चिम का कोना तो यहां पर देखिए दच्छिर पस्चिम के कोने पर यह bedroom बनाया गया है bedroom का size 13 feet by 11 feet और इसके साथ देखिए आटाइस ट्वालेट दिया गया है इसका size यह 5 feet एक इंच वाइ साथ फिट का और इसमें भी देखिए इस पर वास्तु यह WC का लेयाउट किया गया है इतना portion देखिए OTS रखा गया है जिससे क्या होगा कि इस ट्वालेट को और इस ट्वालेट को विंडो आ जाएगा तो इसमें लाइट और हवा का प्रावलम नहीं होगा तो दोस्तों यह हमीद करता हूं कि प्लान आप लोगों को ज़रूर पसंद आजा होगा और इस यवी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो तुरंट एक लाइक कर दें और जो लोग सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंट सब्सक्राइब कर ले देखिए दोस्तों लाइक करने से क्या होता है आपका तो कुछ नहीं लगता है लाइक और सब्सक्राइब करने से लेकिन हमें जो है आपके लाइक और सब्सक्राइब करने से हमें पता चलता है कि आप लोग मेरे प्लान को मेरे वीडियो को कितना लाइक कर रहे हैं लाइक को देखके ही हमें खुशी मिलती है तो उमीद करता हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे कि वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना चाहिए यदि आप लोगों का कुछ कमेंट है तो कमेंट जरूर करें मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए और इस वीडियो को देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद